दोस्तों, यूट्यूब पे अगर कोई आपका वीडियो कॉपी करके अपने चैनल पे लगा लेता है, या आपका थंबनेल कॉपी कर लेता है वो, या कोई चैनल का आर्ट वर्क है जो कॉपी कर लेता है वो अपने चैनल में लगा लेता है, या कोई म्यूजिक ही हो जो कॉपी करके अपने चैनल में यूज कर लेता है, वो जितना भी अगर 10 सेकंड 15 सेकंड जो भी यूज कर रहा है वो, तो उसे कैसे हम पता कर सकते हैं। यूट्यूब में एक ऑप्शन है, आप पता कर सकते हैं कि आपका कंटेंट कोई अदर यूज़र यूज़ कर रहा है या नहीं कर रहा है। फिर उस पर आप उसे copyright strike भी दे सकते हैं। तो यूट्यूब की तरफ से उसके पास मैसेज पहुंच जाएगा कि उसने किसी और का कंटेंट यूज किया है। उसके पास एक टाइम लिमिट होगा, अगर वो वीडियो को डिलीट कर देता है या सही करता है तब जाकर यूट्यूब से वो स्ट्राइक हटा लिया जाता है। अदरवाइज अगर उसके पास 3 स्ट्राइक इसी तरह के आ जाता है तो उसका चैनल डिलीट हो सकता है, यूट्यूब की तरफ से उसे टर्मिनेट भी कर किया जा सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, आज के इस Video में मैं ये नॉलेज आपको देने वाला हूँ। तो कैसे आप पता कर सकते हैं कि मेरा जो कंटेंट है उसे किसी और ने यूज किया है या नहीं किया, अगर किया है तो कैसे आप उसे copyright strike दे सकते हैं। ये जो सेटिंग है पहले कुछ और था, ये 2021 में बहुत सारे यूट्यूब के फीचर्स जो है वो अपडेट हो चुके हैं, तो सेटिंग्स जो है थोड़ा बदल चुका है। तो इस Video को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए, इसमें मैं कंप्लीट सेटिंग आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप copyright strike कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए Video को शुरू करते हैं। मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं techno for India YouTube channel. तो दोस्तों सबसे पहले मैं अपना लैपटॉप स्क्रीन का रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ। आप अगर मोबाइल से कर रहे हैं तो मोबाइल से भी आप क्रोम ब्राउज़र में जाकर वहाँ पे यूट्यूब खोलकर यूट्यूब का जो स्टूडियो ऑप्शन है आप वहाँ जा सकते हैं। उससे पहले आप क्रोम ब्राउज़र का जो सेटिंग है उसमें आप देखिएगा कि डेस्कटॉप मोड आप एनेबल कर लीजिएगा। तो क्या होगा, आप डेस्कटॉप मोड की तरह आप मोबाइल पे भी आप वो ऑप्शन में जाकर आप सेम सेटिंग कर सकते हैं जो मैं अभी स्क्रीन पे आपको दिखाऊंगा। तो पहले मैं लैपटॉप का स्क्रीन ऑन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद आप यूट्यूब ऑन कर लीजिए। उसके बाद जो आपका लोगो है उस लोगो पे जाकर आप यूट्यूब स्टूडियो में जाइए। उसके बाद हम लोगों को क्या करना है, इस तरीके का यूट्यूब स्टूडियो खुल जाएगा। ये मेरा सेकंड चैनल है, इसी में copyright strike आया, इसीलिए मैं इसका Video बना के आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे देखिए कॉपीराइट का ऑप्शन एक आ रहा है, तो इस कॉपीराइट ऑप्शन में जाइए। पहले ये फीचर्स नहीं था, अब आ चुका है। तो यहाँ से आसानी आप किसी भी वीडियो को आप चेक करके आप उसे copyright strike दे सकते हैं। तो इस ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक Video में जो है कि ये बता रहा है कि ये Video जो मेरा जो है किसी और यूज़र ने इसे यूज कर रखा है। तो यहाँ पे ये भी बता रहा है कि कितना मैच कंटेंट है, मतलब मेरा Video से कितना परसेंट जो है वो मैच है। तो यहाँ पे बता रहा है कि 100%, मतलब किसी ने मेरा कंटेंट को यूज़ किया वो भी फुल्ली 100% यूज़ किया है। तो ये पहले आपको कंफर्म कर लेना ज़रूरी है, क्योंकि बिना कंफर्म किए आप अगर स्ट्राइक दे देंगे तो आपके चैनल के लिए भी रिस्क है ये।
कि आपका चैनल भी हो सकता है टर्मिनेट या डिलीट हो जाए अगर आप गलत स्ट्राइक देंगे किसी चैनल को। तो तो उससे कंफर्म करने के लिए क्या करना है, यहाँ पे जो वीडियो का ऑप्शन देखिए आप, यहाँ पे वीडियो का नाम भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए कि एरो का एक ऑप्शन, आप उस पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद में देखिए वो जो वीडियो है वो प्ले हो जाएगा, जो आपका वीडियो है जो किसी और ने यूज किया है, तो उसे आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि ये मेरा ही वीडियो है पर ये किसी और ने, और चैनल ने यूज किया। देखिए वो जिसने यूज किया उनके चैनल का नाम है यहाँ पे, और ये मेरा चैनल है क्योंकि यहाँ पे मेरे चैनल का लोगो भी लगा हुआ है और जो वॉइस है, आवाज़ है, वो भी मेरे चैनल का ही वीडियो का है। तो इसे मैं क्लोज़ कर लेता हूँ क्योंकि मेरा कॉन्फर्म हो चुका हूँ कि किसी और ने मेरे वीडियो को पूरा हंड्रेड परसेंट उसने अपने चैनल पे डाल के यूज किया है। तो उसके बाद हम लोगों को क्या करना है, एक कॉन्फर्म तो हो चुका है कि किसी ने मेरा वीडियो को, कंटेंट को यूज किया, अब मुझे copyright clame करना है उसके ऊपर, तो यूट्यूब की तरफ से उसके चैनल पे एक स्ट्राइक जाएगा। तो उसके लिए क्या करना है, अब वीडियो को ये सिलेक्ट कर लीजिए, यहाँ जो सिलेक्ट करने का ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट रिमूवल का ऑप्शन एक आ रहा है, साइड में एक ऑप्शन आ रहा है कॉन्टैक्ट चैनल, मतलब इसमें अगर मैं कॉन्टैक्ट करूँ तो वो चैनल वाले को ईमेल भी पहुँच जाएगा। मैं अगर कुछ पर्सनली उससे बोलना चाहता हूँ कि भाई मैं स्ट्राइक नहीं दूंगा, आप डिलीट कर दो अपने कंटेंट को, तो मैं यहाँ से मैसेज दे सकता हूँ उनको, या फिर मैं डायरेक्टली यूट्यूब के थ्रू ही मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ उनको कि वीडियो को, कंटेंट को, मेरे कंटेंट को डिलीट करने के लिए। तो यहाँ पे आप क्लिक कर लीजिए। उसके बाद देखिए ऑप्शन क्या है कि आपका जो वीडियो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे सिलेक्ट हो जाता है। उसके बाद हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे एक फॉर्म है उसे फिलअप करना है। तो यहाँ पहला जो है माई सेल्फ है, उसके बाद देखिए ऑप्शन में लिखा हुआ है नेम ऑफ कॉपीराइट ओनर, तो ये फॉर्म मैं अपना फिलअप कर लेता हूँ। जो नाम है आपका वो सही सही नाम यहाँ पे दे दीजिएगा, जो भी आधार कार्ड में जो नाम दिया हुआ है या यूट्यूब चैनल ईमेल आईडी में जो नाम दिया है वो नाम दे दीजिए। यहाँ चैनल का नाम नहीं मांग रहा है। नेम ऑफ कॉपीराइट ओनर में मैं अपना नाम दे दे रहा हूँ। उसके बाद ऑप्शन देखिए रिलेशनशिप टू कॉपीराइटेड कंटेंट, तो मैं ओनर हूँ इसलिए मैं ओनर दे देता हूँ यहाँ पे। उसके बाद फ़ोन नंबर मांग रहा है, उसके बाद कंट्री सिलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, कंट्री सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद एड्रेस मांग रहा है, एड्रेस डाल देता हूँ। ये ऑप्शंस मैं हाइड कर दे रहा हूँ, आप लोग अपने हिसाब से अपना एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर आप डाल लीजिएगा।
आप यहाँ सेकेंडरी ईमेल एड्रेस डाल सकते हैं या नहीं भी डाल सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टेट आप डाल दीजिए, पिन कोड डाल दीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे बता रहा है कि schedule send a seven days notice. मतलब क्या है कि सात दिन का एक नोटिस यूट्यूब के तरफ से उसके पास जाएगा कि सेवन डेज़ के अंदर आप अपना वीडियो को चैनल वीडियो जो कंटेंट उसने लगाया है किसी और का उसे डिलीट कर लीजिए। अगर सेवन डेज़ में वो डिलीट कर देता है तो यूट्यूब वाला क्या होता है, उसके उसके चैनल से copyright strike हटा लिया जाता है। अगर वो डिलीट नहीं करता है तो फिर यूट्यूब वाला फर्दर मतलब आगे का एक्शन लेता है उसके ऊपर, हो सकता है उसका चैनल डिलीट कर दे या फिर टर्मिनेट कर दे। और दूसरा ऑप्शन जो है एक स्टैंडर्ड रिक्वेस्ट है, जो एक स्टैंडर्ड सिस्टम है यूट्यूब के तरफ से, तो उस हिसाब से यूट्यूब इसमें कंटेंट में copyright clame भेजते हैं। तो मैं सेवन डेज़ वाला नोटिस दे देता हूँ उनको। उसका नीचे का जो भी ऑप्शन है, टर्म एंड कंडीशन है, वो सब आप एक्सेप्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ सिग्नेचर ऑप्शन में आप अपना नाम डालिए, जो भी ओरिजिनल नाम है, जो आधार कार्ड के बेस में है वही डालिए। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, उसके बाद सिंपली आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे यहाँ एक मैसेज आ जाएगा कि आपका ये कॉन्टेक्ट रिक्वेस्ट जो है वो सबमिट हो चुका है। अब कंफर्म करने के लिए कि हाँ कैसे मतलब सबमिट हो चुका है, मैं जब कंफर्म करना है आपको कि वो गया है या नहीं गया है मैसेज, तो उसे कंफर्म करने के लिए यहाँ पे देखिए दूसरा ऑप्शन है रिमूवेबल रिक्वेस्ट, उस पर आप जा सकते हैं। उस पर जाएंगे तो यहाँ पे देखिए वो जो वीडियो है जिसमें copyright clame आया है वो यहाँ पे शो करेगा और यहाँ पे बताएगा इन प्रोसेस में है वो। तो जब कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे दोबारा आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। आप आफ्टर सेवन डेज आप चेक कर लीजिए या दो तीन दिन बाद भी आप चेक कर लीजिए, तो जो भी आगे का अपडेट है यहाँ पे पता चल जाएगा। अगर आप चाह रहे हैं कि नहीं मैं इस स्ट्राइक को मैं हटा लूँ अपने तरफ से, सपोज़ कि जो जिसने कॉपी किया वो आपसे कांटेक्ट कांटेक्ट कर रहा है, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि प्लीज़ मेरा ये स्ट्राइक आप हटा लीजिए, तब आप उसको हटाने के लिए क्या करना है, ऊपर ये दिए गए ईमेल आईडी पे आपको मेल करना होगा यूट्यूब को कि मैं जो स्ट्राइक दिया इनको जो अदर यूज़र है उसको आप रिलीज कर दीजिए, मतलब हटा लीजिए, तो वो यूट्यूब वाला क्या होगा, वो स्ट्राइक हटा लेगा।
उसके बाद अगर यूट्यूब से कोई कांटेक्ट करना है, सपोज अगर सेवन डेज़ में अगर ये स्ट्राइक नहीं हटा या फिर कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो आप डायरेक्टली या यूट्यूब से कोई मैसेज आ रहा है आपको तो ये मैसेज सेक्शन में वो मिल जाएगा आपको कि यूट्यूब से भी मैसेज, कॉन्फर्मेशन मैसेज भी आ जाएगा कि हाँ आपका ये जो कंटेंट है वो हटा दिया गया है। तो दोस्तों यही एक ऑप्शन है कि आप इस हिसाब से अपने कंटेंट को चेक कर सकते हैं कि किसने मेरे कंटेंट को चोरी किया, अपने चैनल पे लगाया, आप उसे copyright strike दे सकते हैं। तो यही भी जानकारी आपको देना था। Video अगर पसंद आए तो Video को ज़रूर से लाइक करिएगा, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इसी तरीके का Video मैं लाते रहता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Now I gotta say goodbye.